Firebolt लपनी back-to-back premium smartwatches launch कर रहा बिनके एक नई smartwatch launch होने वाली है जो बहुत ही premium design और premium features के साफ में देखने को मिल जाएगे जिसका नाम है Firebolt Invisible Plus अब यह जो watch है इसके पहले जिसे quantum अगरा launch रही थी तो इसमें design बहुत ज़्यदा premium था लेकिन features wise थोड़ी सी कमी कर दी गई थी लेकिन इस वाले watch के अंदर में सारे features आपको मिल जाएगे जो necessary type के होते हैं किसी भी smartwatch में तो आगे सब कुछ बदाने वाला हूँ Firebolt Invisible Plus smartwatch के बारे में वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा पहले आपर शुरौत करते हैं इसके design और build से तो जो frame है यह metallic होने वाला round frame है और right hand side में top और bottom में ऐसे दो physical की मिल जाएगे और center में crown है जो working होने वाला है अब इसमें step लेते तो उसके साथ में आपको एक silicone का step free मिलेगा अब यह कब तक मिलेगा उसके बारे में surety नहीं लेकिन अगर आप first time इसको order करोगे तब आपको यह offer में company दे रही है तो अकुल मिला कि यहाँ पर design और build काफिरा premium मिल रही है और अगर display की बात करें यहाँ पर तो इस पा का भी support है लेकिन यहाँ पर 22 watch faces आपको different type की मिलेगी always on display के अंदर में तो यह एक improvement आप बोल सकते हो black and white type की always on display नहीं मिलेगी थोड़े color options भी दिये गये हैं और 120 plus high quality watch faces cloud based है और आप custom watch face भी use कर सकते हो तो display का size 1.43 इंच का मिला जो काफी बड़ा size है मेरे साब से आम लग डि display भी काफी अच्छी आपको इस वाले watch के अंदर में देखने को मिलेगी अगर आप workout लबर हो तो इसमें 300 plus different different type के sports mode मिल जाते हो तो काफी लंबी list watch के अंदर में मिल जाएगी workouts mode की लेकिन जो accuracy है वो average वाली ही देखने को मिल जाएगी इसमें built-in GPS भी नहीं होगा तो आपको Bluetooth दूसरा device है तो आप डिरेक्टी watch से उसको connect करके कोई भी अगर आपने शौंग में store किया है तो आप उसको enjoy कर सकते हो तो यह 4GB के जो onboard storage है यह थोड़ा से इसको खास बना देती है कि किसकी जो pricing है वो फिलहाल बहुत ही कम रखी गई जब आप इसको first time sell में buy करोगे तो और अगरा fitness feature side से देखते हो तो इसमें heart rate मिल जाता है SPO2 है sleep tracking है breathe training sedentary reminder water drink reminder तो multiple type के यहाँ पर fitness features दिये गए हैं अब जो accuracy है बहुत ही accurate तो आपको data नहीं मिलेगा around 80% के आसपास accuracy देखने को मिल जाएगी इस watch में 5 games built-in भी होने वाले है तो कुछ लोगों को smart watch में game खेलना पस आप directory watch में कर सकते हो firebolt invisible plus के अंदर में 380 mh की battery होने वाले तो battery size थोड़ा सापको बड़ा देखने को मिलेगा अगर compare करोगे दूसरे smart watch से जो battery life है यहाँ पर लगबग से save a day का है बिल्कुल normal use पे लेकिन थोड़ा आप इसको heavy use करोगे जैसे always on display bluetooth calling तो एक से दो दिन का battery life आपको मिल जागा अब depend करेगा आपकी uses के उपर में सो कुल मिला के कुछ यही सारे features होने वाले है firebolt invisible plus smart watch में बात करें इसकी launch date और क्या इसकी pricing होने वाली है तो यह 15 March को दो पहर 12 बजे basically Amazon पर sell पर जाने वाली है और जो इसकी launch price है वो 3999 की 4000 रखे गई है अब pricing के साब से कर आप देखते हो तो आपको एक बहुत ही प्रीमियम टाइप का इसका design और बिल्ड मिल जाता है क्योंकि metallic पूरा होने वाला है तो मेरे सबसे pricing काफी बढ़ी है रखे गई है इस वाले watch के लिए तो अगर आपको भी इन सारे features की need हो budget थोड़ा कम है तो आप उस case में firebolt invisible plus को द झाता है